नमस्कार दोस्तों, Poonam Ki Jhatpat Rasoi में आपका स्वागत है। आज मैं आप लोगों को अमरूद की खट्टी मीठी सब्जी बनाना सिखाऊँगी। दोस्तों, ये सब्जी बनाना बहुत ही आसान है और खाने में इसका स्वाद बहुत ही अच्छा लगता है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं अमरूद की खट्टी मीठी सब्जी। ये अमरूद मैंने अपने बागान से तोड़ा है। ये देखिए, इसमें कुछ कच्चा भी अमरूद है और कुछ पका हुआ भी अमरूद है। लेकिन सब्जी बनाने के लिए हमें थोड़ा हल्का पका हुआ अमरूद चाहिए। इससे सब्जी का स्वाद काफ़ी अच्छा आता है। कच्चे अमरूद का सब्जी अच्छा नहीं बनता है। तो चलिए थोड़ा पका हुआ अमरूद को चुन लेते हैं और इसे प्याले में रख लेते हैं। मैंने तीन बड़े साइज़ का अमरूद निकाला है, ये थोड़ा पका हुआ है। और अब मैं अमरूद को टुकड़ों में काट लूँगी। अमरूद जो काटूँगी तो इसका बीज मैं आधा निकाल लूँगी। ये देखिए, इस तरह से काटना है। लगभग आधा बीज निकाल लूँगी और इसे छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लूँगी। ये देखिए, इस तरह से। इसी तरह से मैं बाकी के अमरूद को भी काट लूँगी। ये देखिए, मैंने अमरूद को काट लिया है बिल्कुल छोटे साइज में। और मैंने दो छोटे साइज का टमाटर लिया है और एक इंच टुकड़ा अदरक का और एक हरी मिर्च को लिया है और इसे मैंने मिक्सी में अच्छे तरीके से बारीक पीस लिया है, जो इस तरह का हो गया है। चीनी मैंने वन फोर्थ कप लिया है, आप चाहे तो कम या ज़्यादा ले सकती हैं। पिसी हुई लाल मिर्च एक टीस्पून, नमक एक टीस्पून, सरसों का तेल एक टीस्पून, आप चाहे तो कोई सा भी तेल इस्तेमाल कर सकती हैं। पीला सरसों एक टीस्पून, आप चाहे तो काला सरसों भी ले सकती हैं। और कुछ मैंने करी के पत्तों को लिया है। धनिया एक टीस्पून, हल्दी एक टीस्पून, अमचूर दो टी दो टीस्पून मैंने लिया है। चूल्हे पर मैंने कढ़ाई को चढ़ा दिया है और कढ़ाई हमारा गर्म हो चुका है। और अब मैं इसमें तेल को डाल दूंगी। तेल भी हमारा गर्म हो गया है और अब मैं इसमें सरसों के दानों को डाल दूंगी।
ये देखिए, सरसों का दाना हमारा चटक रहा है और अब मैं इसमें करी के पत्तों को डाल दूँगी। और अब मैं इसमें टमाटर, अदरक और हरी मिर्च का पेस्ट को डाल दूँगी और इसे तीन से चार मिनट अच्छे से भून लेना है। ये देखिए, ये टमाटर, अदरक और हरी मिर्च अच्छे से भून चुका है और अब इसमें मैंने नमक डाला है, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, चीनी, इन सभी सामग्रियों को डालकर इसे अच्छे तरीके से मिला लेना है और इसे चार से पाँच मिनट फिर पकाना है। ये देखिए, चार से पाँच मिनट हो चुका है और अब मैं इसमें अमचूर को मिला दे रही हूँ। और आधा कप पानी इसमें मैंने डाल दिया है और अमरूद को डाल दिया है और मसालों के साथ अमरूद को अच्छे तरीके से मिला लेना है। ये देखिए, अमरूद और मसाला बिल्कुल एक सार हो चुका है और अब मैं इसे ढक दूँगी और फिर इसे चार से पाँच मिनट के लिए छोड़ दूँगी, जब तक कि अमरूद हमारा ना गल जाए। ये देखिए, चार से पाँच मिनट हो चुका है और अमरूद जो है वो हमारा बिल्कुल गल चुका है। ये देखिए कितना सुंदर इसका कलर आया है। ये हमारा अमरूद का खट्टा मीठा सब्जी बनकर बिल्कुल तैयार है। अब इसे मैं चूल्हे से उतारकर प्याले में इसे डालूँगी। ये देखिए, प्याले में मैंने इसे निकाल लिया है।
तो दोस्तों, ये हमारी अमरूद की खट्टी मीठी सब्ज़ी बनकर बिल्कुल तैयार है। आप इसे पूरी पराठा, चावल, जिस किसी के साथ जी चाहे आप इसे खा सकती हैं। और इसे फ्रिज में रखकर पाँच से छः दिन तक आराम से खा सकती हैं। तो दोस्तों, आपको हमारी ये रेसिपी कैसी लगी आप हमें ज़रूर बताएँ। और यदि आपको अच्छा लगे तो आप इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। और यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thanks for watching my video.